इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं HDFC के बैलेंस एडवांटेज फंड का। जी हाँ, तो अगर मैं पूरी म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री की बात करूं तो लिक्विड फंड्स के बाद में इंडिया का सबसे ज़्यादा जो पैसा लगा हुआ है वो बैलेंस एडवांटेज फंड के अंदर लगा हुआ है, जिसके अंदर HDFC का नाम आता है, जहाँ पे साठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का पैसा लगा हुआ है। तो गाइस इसके अंदर मेरी पर्सनल एसआईपी चल रही है तो उसकी परफॉर्मेंस आपको लाइव दिखाने वाला हूं। इनका जो भी पोर्टफोलियो रहेगा, कंपनीज कौन कौन सी है, वो चीज़ें हम लोग इसमें एनालिस करने वाले हैं। प्लस हम लोग कंपेयर करेंगे इसको अदर लीडिंग जितने भी बैलेंस एडवांटेज फंड है। प्लस इसके दो प्लान आते हैं, एक डिविडेंड वाला आता है, एक ग्रोथ वाला आता है। आपको कौन सा चूज करना चाहिए, तो गाइस ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर। सो गाइस सबसे पहले हम लोग एयूएम साइज की यहाँ पे बात कर लेते हैं। एयूएम साइज से एटलीस्ट हमें ये पता लग जाता है कि कौन सा फंड ज्यादा पॉपुलर है। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं, अगर आप पूरी म्यूचुअल फंड यहाँ पे इंडस्ट्री को उठाते हो तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो सेकंड नंबर के ऊपर HDFC का नाम आता है लिक्विड फंड्स के बाद में। जी हाँ, तो इसके अंदर अभी राइट now जो है इकसठ हजार पाँच सौ अट्ठानवे करोड़ से भी ज्यादा का जो है बेसिकली एयूएम साइज है, यानी इतना पैसा लोग जो है अपना इसके अंदर यहाँ पे बेसिकली इन्वेस्ट कर चुके हैं। तो डेफिनेटली पूरा का पूरा जो बैलेंस एडवांटेज फंड है उसके अंदर भी ये अपने आप में नंबर वन की स्पॉट रैंकिंग यहाँ पे रखता है। अगर इसमें बात करो कि इसके अंदर कितने टाइप के फंड्स आते हैं, तो देखिए ये जो म्यूचुअल फंड है वो काफी ज्यादा पुराना म्यूचुअल फंड है बेसिकली। तो अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, एक डिविडेंड वाला ऑप्शन मिलता है और एक आपको ग्रोथ वाला ऑप्शन मिलता है। इसके फर्दर जो है बेसिकली आपको रेगुलर प्लान्स और डायरेक्ट प्लान्स भी देखने को मिल जाएंगे। रेगुलर का मतलब है कि अगर आप अपनी किसी बैंक से या फिर एजेंट के थ्रू लेते हो। डायरेक्ट का मतलब है आप कोई भी ऐप वगैरह होती है वहां से आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पे गाइस आपको हमेशा जो है ग्रोथ वाला प्लान लेना चाहिए, क्योंकि वहां पे आपको कंपाउंडिंग का मैजिक देखने को मिलता है। जी हाँ, अगर मैं डिविडेंड वाले ऑप्शन की बात करूं जिसको IDCW भी बोलते हैं, और सेबी ने रिसेंटली इसका नाम चेंज करके जो है income distribution cum capital withdrawal option रख दिया गया है। तो जहां पे भी आपको ICW दिखता है इसका मतलब है कि वो आपको डेफिनेटली डिविडेंड पे करेगा, हर महीने साल भर में कर सकता है। लेकिन यहाँ पे आपका जो डिविडेंड होगा वो यहाँ पे री इन्वेस्ट नहीं होगा। जी हाँ, जबकि ग्रोथ वाले ऑप्शन के अंदर वो चीज़ यहाँ पे री इन्वेस्ट होगी और उसके ऊपर भी यहाँ पे कंपाउंडिंग काम करेगी। और जब आपका जब भी आप विड्रॉल वगैरह करना चाहते हैं एक लॉन्ग टर्म पीरियड के बाद में, तो आपको एक अच्छा खासा अमाउंट देखने को मिलेगा as compare to dividend option. इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे रिटर्न्स की परफॉर्मेंस की बात करूँ तो हम लोगों ने जो है पूरी की पूरी बैलेंस एडवांटेज के अंदर जितने भी फंड्स थे सभी को पिकअप कर लिया है और सभी के ऊपर हम लोगों ने डिटेल यहाँ पे एनालिस किया है। तो अगर मैं तीन साल के सीएजीआर की बात करूँ तो 29% से भी ज्यादा का रिटर्न निकाल के दिया है। नंबर वन की रैंकिंग है जितने भी इसकी कैटेगरी के म्यूचुअल फंड है बैलेंस एडवांटेज फंड के अंदर। पांच साल के सीएजीआर की बात करूं पंद्रह परसेंट से भी ज्यादा का सीएजीआर यहां पे निकाल के दिया है, नंबर वन की रैंकिंग है।
10 साल के यानी एक लॉन्ग टर्म पीरियड की भी मैं बात करूं पास्ट रिटर्न्स की, तो 17% से भी ज़्यादा का इसने एनुअलाइज रिटर्न यहाँ पे निकाल के दिया है और उसमें भी इसकी नंबर वन रैंकिंग है। फिर हम लोगों ने तीन तीन साल के जो है टुकड़े किए और एक जो एनुअल रोलिंग जो रिटर्न्स होते हैं वो हम लोगों ने निकालना शुरू किए, तो उसमें भी 25% से भी ज़्यादा का इसका रिटर्न निकलता है। नंबर वन की रैंकिंग यहाँ पे बनी रहती है। पिछले एक साल की अगर मैं रिटर्न की बात करूँ तो 22% का रिटर्न निकाल के दिया है भाई इसने, और पिछले तीन महीने के अंदर 11% का रिटर्न निकाल के दिया है। तो आप कितना भी कंपेयर कर लो यार, पूरी की पूरी जो कैटेगरी इसने हिला के रख दी है। सबसे नंबर वन रैंकिंग के ऊपर अभी राइट now यही फंड चल रहा है बैलेंस एडवांटेज के अंदर। अब गाइस बात करते हैं कि भाई खर्चा कितना है, एक्सपेंस रेशियो कितना है। तो देखिए इसके अगर मैं डायरेक्ट प्लान की बात करूं तो 0.84% का इसका एक्सपेंस रेशियो है, जबकि जो पूरी कैटेगरी है उसके अंदर जो कैटेगरी एवरेज है वो 1.15% का है। तो अगर आप कंपैरिजन करोगे तो डेफिनेटली काफी अच्छा एक्सपेंस रेशियो है। वह फाइव में से फाइव स्टार की इसको मैं रेटिंग दूंगा। लोएस्ट एक्सपेंस रेशियो की बात करूं तो टाटा का बैलेंस एडवांटेज फंड है उसका 0.32% है। हाईएस्ट की बात करूं तो बैंक ऑफ इंडिया का बैलेंस एडवांटेज फंड है जिसका 1.64% है। तो डेफिनेटली अगर आप कंपेयर करोगे तो एक अच्छा एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगर इस बात करते हैं हम लोग रेटिंग्स की, तो आप लोगों को पता होगा हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारी एजेंसी है जो इन म्यूचुअल फंड्स को यहाँ पे जो उनकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, उनकी पास्ट परफॉर्मेंस हो गया, उनका जो पोर्टफोलियो है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे रेटिंग वगैरह प्रोवाइड करती है। तो अगर मैं वैल्यू रिसर्च फर्म की बात करूं, फाइव स्टार की रेटिंग इसको दी हुई है। क्रिजल की रैंक की बात करूं, फोर स्टार की रेटिंग इसको यहाँ पे प्रोवाइड की गई है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे अगर मैं ऐप्स वाइज बात करूं, जैसे कि ईटी ईटी मनी वगैरह हो गया, तो ईटी मनी ने यहाँ पे कंसिस्टेंसी ऑफ the returns के अंदर यहाँ पे इसको फाइव स्टार यानी कि एक्सीलेंट की रेटिंग दी हुई है। इसने हर साल लगातार अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पे निकाल के दिए हैं। लेकिन वहीं पे अगर गाइस मैं प्रोटेक्शन फ्रॉम the volatility की बात करूं, यानी अगर स्टॉक मार्केट गिरता है तो उस केस में ये फंड जो है अपने आप को कैसे प्रोटेक्टिव रखता है, कैसे प्रोटेक्ट करता है, तो उसके अंदर ये जो है पुअर रेटिंग है इसकी, ज्यादा अच्छी खासी रेटिंग यहाँ पे नहीं देखने को मिलती है। गाइस अगर आप इसके रिस्क रेशियो को देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ध्यान रखिएगा स्टैंडर्ड डिविएशन और जो बीटा है वो ज्यादा मिलने वाला है, यानी कि वॉलेटिलिटी इसके अंदर यहाँ पे ज्यादा है। लेकिन डेफिनेटली आप जितना रिस्क उठा रहे हो उसके कंपेयर में आप टेन्योर रेशियो या जेसन अल्फा देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्रीन सिग्नल यानी कि पॉजिटिव में देखने को सिंपली तरीके से मिल जाएगा। फंड साइज की गाइस जैसे मैंने बात की, यहाँ पे पूरी जो इन्वेस्टमेंट कैटेगरी है उसके अंदर अपने आप में ये 29% के समथिंग यहाँ पे कंट्रीब्यूट करता है। और जैसे हम लोगों ने रैंकिंग कंपेयर की, चाहे एक साल ले लो, दो साल ले लो, तीन साल ले लो, पांच साल ले लो, हमेशा ये नंबर वन की स्पॉट रैंकिंग पे यहाँ पे रहा है। प्लस गाइस इसके रिटर्न को अगर आप जो एक इंडेक्स यानी कि निफ्टी फिफ्टी के साथ में भी कंपेयर करते हैं तो आप स्क्रीन के सामने दे सकते हैं। निफ्टी फिफ्टी ने जहां पे एक साल में 11% का रिटर्न निकाल के दिया है, इसने 21% का रिटर्न निकाल के दिया है। जहां पे यहाँ पे पिछले पांच साल में 12% का रिटर्न निकला है, वहीं पे यहाँ पे 15% का एनुअलाइज रिटर्न निकला है। और गाइस अगर आप यहाँ पे कैटेगरी एवरेज को भी देखेंगे तो पिछले पांच सालों के अंदर इसने हमेशा कैटेगरी एवरेज को भी यहाँ पे बीट कर रखा है। प्लस गाइस अगर आप क्वार्टरली वाइज भी इसको कंपेयर करेंगे, चाहे निफ्टी फिफ्टी के कंपेयर में या फिर कैटेगरी एवरेज के कंपेयर में, तो केवल 2018 के अंदर ये नेगेटिव के अंदर गया था, बाकी गाइस हमेशा इसने पॉजिटिव के अंदर यहाँ पे रिटर्न्स निकाल के दिए हैं। इसके अलावा गाइस इसके अगर मैं प्रोटेक्शन की बात करूं, वॉलेटिलिटी की बात करूं, तो देखिए यहाँ पे आपको ज्यादा वॉलेटिलिटी वगैरह मिलने वाली है। आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं जब 2020 के अंदर निफ्टी 50 29% से गिरा था, ये फंड भी अपने आप में 25% से गिरा था। वैसे ही 2018 में, में जब निफ्टी 50 2% से गिरा है तो ये फंड 5% से गिरा है। वहीं पे 2019 में भी जब ये फंड जो है 6% से गिरा था तब निफ्टी 50 जो है 3% से गिरा था, जबकि जो कैटेगरी एवरेज था वो यहाँ पे पॉजिटिव था। इसके अलावा गाइस अगर इसकी मैं पोर्टफोलियो की बात करूँ तो इसके अंदर लार्ज कैप जो है 41% है, मिड कैप 6% का है, स्मॉल कैप 8% का है। और जैसा कि हमें हाइब्रिड फंड के अंदर देखने को मिल जाता है, बाकी जो परसेंटेज होता है वो यहाँ पे डेट जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उसके अंदर यहाँ पे इन्वेस्टेड होता है। तो गाइस अगर मैं टॉप 10 होल्डिंग्स की बात करूँ तो इसके अंदर आपको लार्ज कैप देखने को मिल जाएगा, ज्यादातर HDFC bank हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, Coal India Limited, State Bank of India हो गया, एनटीपीसी हो गया, आईटीसी लिमिटेड हो गया, इन्फोसिस हो गया, एलएनटी हो गया, रिलायंस हो गया, एक्सिस बैंक हो गया। मोस्टली ये सारी ऐसी कंपनियां हैं जिनके प्रोडक्ट्स और सर्विस आप यहाँ पे यूज करते हो। इसके अलावा गाइस अगर आप सेक्टर वाइज भी देखो तो ज्यादातर इसके अंदर बैंक से पूरा प्राइवेट सेक्टर जो अपने आप में 13% यहाँ पे एज ए इक्विटी यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूट करता है और बाकी जो पब्लिक सेक्टर बैंक है वो भी यहाँ पे 4% जो है कॉन्ट्रीब्यूट करता है। इसके अलावा गाइस इस फंड के अंदर आपको रीट्स के अंदर भी इन्वेस्टमेंट देखने को मिल जाएगा। हालांकि इतना ज्यादा अच्छा खासा मतलब मेजरली स्टेक नहीं है, लेकिन जैसे मैं बताया था कि ये एक हाइब्रिड फंड की तरह काम करता है जिसमें इक्विटी हो गया, डेट हो गया और जितने भी अदर इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो भी इसके अंदर शामिल होते हैं। अब गाइस बात करते हैं मेरे परफॉर्मेंस की, तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं मैं पिछले एक साल से इसके अंदर सिंपली यहाँ पे एसआईपी कर रहा हूँ और अभी तक मेरा जो है 64,000 का यहाँ पे अमाउंट जो इन्वेस्टेड हो चुका है और राइट now उसकी वैल्यू जो है 74,000 के समथिंग है और 15% का यहाँ पे मुझे एब्सोल्यूट बेसिकली यहाँ पे रिटर्न वगैरह मिल चुका है। तो गाइस यहाँ पे अगर मैं ओवरऑल बेसिकली कंपैरिजन करना चाहूँ पूरी बैलेंस एडवांस कैटेगरी फंड के अंदर, तो डेफिनेटली आप HDFC को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। चाहे आप AUM से कंपेयर कर लीजिए, चाहे आप परफॉर्मेंस वाइज कंपेयर कर लीजिए, चाहे आप एक्सपेंस रेशियो वाइज कंपेयर कर लीजिए, रिस्क रेशियो वाइज कंपेयर कर लीजिए, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको अच्छे खासे रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग की कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.